आधुनिक समय में मुद्रा के स्वरूप आज हम लेन देन के लिए रुपियों और पैसों का उप्योग करते हैं इसके पीछे सर्व स्विकारिता की बात है इसका चलन है क्योंकि सभी इसे स्विकार करते हैं विश्वास बनाय रखने के लिए सरकार इसे कानूनी रूप से अधिकृत मानिता देती है या वैधानिक होती है इसलिए लेन देन में कोई भी इसे अस्विकार नहीं कर सकता वर्तमान युग में हम वित्तिय लेन देन के लिए नगद के साथ नगद रही त्वेवहार भी करते हैं हम कुछ वस्तूओं और सेवाओं को खरीदने के लिए नगद रुपयों के अलावा चेक, डेबिट कार्ड इत्यादी के द्वारा भी भुकतान कर देते हैं बैंक हमें हमारे खातों में जमा रुपयों के आधार पर चेक बुक, डेबिट कार्ड देते हैं हम किनी वस्तूओं सेवाओं को खरीदने पर दुकानदार या विक्रेता को चेक देते हैं वह दुकानदार उस चेक को अपने खाते में जमा करा देता है बैंक द्वारा चेक प्रमाडित कर खाते में से उतनी रकम दुकानदार के खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है इस प्रकार बैंक के खाते द्वारा लेन देन आसान और सुगम हो जाता है वर्तमान युग में बैंक खाते मुद्रा का बड़ा और महत्तोपूर्ण स्वरूप है बैंकों में ग्राहकों के पैसे मुख्यता बचत खातों, चालू खातों और स्थाई जमा फिक्स डिपोजिट के रूप में होते हैं बचत खातों में हम अपनी आय का कुछ हिस्सा जमा करते हैं, इसलिए इन खातों को बचत खाता कहते हैं वही चालू खाते में व्यवसाई ग्राहक अपने रुपियों को रखते हैं, जिनकी जरूरत उन्हें अक्सर पढ़ती रहती है इन खातों में प्रति दिन पैसे जमा किये जाते हैं और निकाले भी जाते हैं इसलिए इन खातों को चालू खाता कहते हैं चालू खाते एवं बचत खाते से हम जब चाहें पैसे निकाल सकते हैं या किसी को भुकतान करने के लिए चेक दे सकते हैं यह हमारा पैसा है जिसे बैंक ने सुईधा एवं सुरक्षा प्रदान करने के लिए रखा है डेबिट कार्ड आज भुकतान के साधन के रूप में आसानी से स्विकार किये जाते हैं बैंक हमारे खातों में जम्मा रुपियों के एवज में हमें एक कार्ड जारी करते हैं इन कार्डों में हमारी खाते की जानकारी से लेकर हमारी व्यक्तिगत जानकारी होती है जैसे ही हम किसी चीज की खरीद पर दुकानदार को पैसे का भुकतान करने के लिए अपना कार्ट देते हैं दुकानदार अपनी दुकान में रखी भुकतान मशीन में कार्ट डालता है मशीन उस ग्राहक के बैंक खाते को प्रमाडित करती है ग्राहक अपना पिन कोट डाल कर उस भुकतान को स्विकार करता है इसके बाद उतनी रकम दुकानदार के खाते में ग्राहक के खाते से भेज दी जाती है आपने किसी दुकान से 15,000 रुपे की नगद रहित कैशलेस खरीदी की है और आपको दुकानदार को चेक से भुकतान करना है उसे आप चेक किस प्रकार जारी करेंगे नीचे उदाहरण के लिए एक प्रारूप दिया गया है आप इसे किस तरह भरेंगे करके देखें इनसे हमने जाना की मुद्रा के दो स्वरूप होते हैं एक नगद राशी जो हमारे पास होती है और दूसरी वह मांग जमाराशी जिने हम बैंकों में रखते हैं और वह राशी मांगने पर बैंक हमें देती हैं इस प्रकार हम देख सकते हैं कि बैंक व्यवस्था द्वारा निर्मित खाते हमारे लिए कितने जरूरी हैं इन पैसो द्वारा लेन देन होता है और बचत के रूप में भी रखा जाता है। इस बैंकिंग विवस्था को सुचारू रखना सरकार का काम है। तभी इसमें विश्वास बना रहता है और हम सहर्ज तरीके से इसका उप्योग करते हैं। अतह सर्वी स्विकारिता बनी रहती है। मुद्रा, पैसे एवं बैंक खाता के विशिष्ट लक्षणों में हम पाते हैं कि ये सभी वित्य लेन देन में स्विकारि होती हैं। अतह मुद्रा की साख इसकी सारुभौमिक स्विकारिता से होती है। यह हमारे लेन देन को सरल बना देती है। किसी देश के अंदर वहां उप्योग होने वाले पैसो के आधार पर मुल्यों का मापन किया जाता है। किसी भी वस्तू या सेवा की कीमत पता करने के लिए मुद्रा ही अंकित करते हैं। मुद्रा का उप्योग कर कोई भी व्यक्ती तरह तरह की वस्तूइं भिन भिन कीमतों पर खरीद सकते हैं।